आपके फ्रीज में क्या होता है केक, चॉकलेट, मिठाई और मेरे फ्रीज में कॉक्रोज मैं तो ये सोच रहा हूँ ये फ्रीज में घुसा कैसे चलो कोई नहीं आही गया है तो इसे बाईजद बड़ी करते हैं और ये रखे वे अंगूर जो खटे हैं ये कल के रखे वे परशाद और ये डरो मत कॉक्रोज नहीं इमली है फ्रीज को साफ करने से पहले हम आ जाते हैं घर की कुछ काम से बाहर मेरे लड़के को गैस स्टॉप ठीक करवाना होता और मुझे ये सर्फ चाहिए होता है फ्रीज साफ करने के लिए बाहर पारा इतना हाईवा कि थर्मामीटर तूट ना जाए उसके लिए हम पीते हैं गन्ने का जूस के सब गन्ना का जूस पिलाओ ना पर पापा बूलो तब मतलब एक गलास गन्ने के जूस के लिए मैं इसको पापा बूलू फिर याद आया फ्रीज भी साफ करना है वरना ममी मारेगी घर पहुंचकर फटाफट से लग जाते हैं काम पे थोड़ा सर्फ लेके चल दिये फ्रीज को चमकाने धबराओ नहीं मिडिल कास वालों के लिए नॉर्मल है ये सब और तूटा ही तो है जोर देंगे ये लो जोर दिया चलो फ्रीज तो साफ हो गया मैं भी चला साफ होने दो दिन से नहाया नहीं व्लोग अच्छा लगा हो तो लाइक कर देंगे